एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे जो women's T twenty Big Bash League का यहाँ पर आज के दिन का मैच होगा जो खेला जाएगा Perth Scorchers women versus Melbourne Stars women's के बीच में। तो इस मुकाबले की पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से समझाऊंगा, बस आपको वीडियो जो है ये लास्ट तक वॉच करना है। और देखो यहाँ पर ना पर्थ की जो टीम है वो बहुत स्ट्रॉन्ग टीम लग रही है मेलबर्न स्टार्स के कंपैरिजन में। तो टॉस इस मैच में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर आपको टॉस अपडेट, प्लेइंग इलेवन और फाइनल टीम भी वहीं पर आपको मिलेगी। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने के दो तरीके हैं, एक तो देखो टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरा, आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। ये जो मुकाबला है देखो स्टार्ट होगा दो बजकर चालीस मिनट पर। मैच खेला जाएगा वाका पर्थ ऑस्ट्रेलिया में। वाका पर्थ का मतलब क्या है कि पर्थ स्कॉचर्स की जो टीम है ना, इनका ये होम ग्राउंड भी है, ध्यान देना, ये भी इनको एडवांटेज है। विकेट जो है बैटर्स और फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा मदद करता है। एवरेज स्कोर की यहाँ पर बात करूँ तो 130 से 150 के बीच में बनता है, लेकिन अगर पर्थ स्कॉचर्स की टीम पहले बैटिंग करेगी तो ये स्कोर ज़्यादा भी बन सकता है। इन दोनों टीमों के बीच में 18 मुकाबले हुए हैं, पर्थ स्कॉचर्स की टीम ने 10 जीते हैं और मेलबर्न स्टार्स की टीम ने 8 जीते हैं। मतलब हेड टू हेड में जब भी खेली है टीमें टक्कर का मुकाबला है। अब इस वेन्यू पर आप देखो 6 मुकाबले हुए ना, उसमें एक जीता है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, 5 में चेज हुआ है। मतलब ये अब तक तो चेजिंग ग्राउंड रहा है। इस सीजन 6 मैच में से अगर 5 में चेज हुआ है तो क्लियर है कि भाई चेजिंग ग्राउंड है। अब देखो जो 6 मुकाबले यहाँ पर हुए ना, उसमें आप देखो फर्स्ट इनिंग में 23 विकेट फास्ट को, स्पिनर्स को 19 विकेट है और सेकंड इनिंग में फास्ट को 18 विकेट, स्पिनर्स को 8 विकेट है। एक और चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि यहाँ पर जो ये 2:40 का मतलब ये है कि ये मुकाबला जो है ना शाम को स्टार्ट होगा और शाम वाले जितने भी मुकाबले हुए हैं ना इस ग्राउंड पर 6 में से, उनमें यहाँ पर देखो अच्छे स्कोर्स बने हैं, लेकिन जो मुकाबले दिन में हुए वहाँ पर स्पिनर्स को हेल्प मिली है और स्कोर भी कम बने हैं। तो ध्यान रखना ये मुकाबला शाम को है तो अच्छा स्कोर बनने की उम्मीद कर सकते हैं। साथ के साथ यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को थोड़ी सी मेरे हिसाब से ज़्यादा मदद में यहाँ पर मिलनी चाहिए। अब देखो पहले बात करें पर्थ स्कॉचर्स की टीम की, तो लास्ट के 6 में से सिर्फ एक मुकाबला इनकी टीम हारी है। ओपन करेंगे बेथ मूनी और सोफी डिवाइन, दोनों बहुत अच्छी प्लेयर हैं। बेथ मूनी की बात करूँ कमाल की फॉर्म में चल रही है, 0 50 47 नो डाउट, 101 नो डाउट, 91 नो डाउट, 26 है। हेड टू हेड में इनके नाम 18 मैच में चार सौ चौरानवे रन है और वेन्यू पर 424 रन है 16 मैच में, 33 का एवरेज है, अच्छा रिकॉर्ड है इनका। सोफी डिवाइन है, ये देखो कुछ बीच में एक मैच में बॉलिंग नहीं करवाई, लेकिन ज़्यादातर मैच में 2 से 3 ओवर डाल रही है, साथ के साथ ओपनिंग भी कर रही है। लास्ट के 6 मैच में इनके नाम 5 विकेट है, बल्ले से यहाँ पर 28, 106, 70 नो डाउट, 4, 12, 15 है। लास्ट के 3 मैच से बैटिंग से परफॉर्मेंस डिप है, लेकिन प्लेयर बहुत अच्छी है। हेड टू हेड में 17 मैच में 540, 23 विकेट है, वेन्यू पर 13 मैच में 378, 8 विकेट है। मैडी डार्क के हैं, उतना खास रिकॉर्ड है नहीं, 31 नो बैटिंग, नो बैटिंग, 7 0 6, ये इनके लास्ट के 6 मैच हैं। हेड टू हेड में 3 मैच में 45, वेन्यू पर 6 मैच में 99 रन है। नेट सिवर बर्न्ट है, देखो इन्होंने ना लास्ट मिनट में बॉलिंग करवाई थी और अगर ये बॉलिंग भी करवाती है ना तो नेट सिवर ब्रंट एक बहुत तगड़ी प्लेयर है। तिरपन बाईस नो बैटिंग आठ छब्बीस आठ रन जीरो विकेट है। हेड टू हेड में चार मैच में पैंतालीस एक विकेट है। वेन्यू पर ग्यारह मैच में दो सौ इकहत्तर पाँच विकेट है। क्लोए पिपारो है, इनका कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, एक पाँच नो बैटिंग नो बैटिंग बाईस पाँच है। हेड टू हेड में सोलह मैच में एक सौ छः, वेन्यू पर पैंतीस मैच में दो सौ तेरह। एमी जोन्स है, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करे तो आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो, अगर इनकी टीम चेस कर रही है तो फिर मैं इनको नहीं रखूँगा क्योंकि ये बैटिंग नीचे कर रही है। तैंतीस है, चार नो डाउट है, नो बैटिंग है, सात है, अट्ठाईस है, सैंतीस है। हेड टू हेड में आठ मैच में एक सौ चौरानवे है, वेन्यू पर बारह मैच में दो सौ तिरसठ पच्चीस का एवरेज है। एमी एडगर है, ये डेथ में बॉलिंग करवाती है, बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर है। लास्ट के जो छः मैच है वहाँ पर इनके नाम नौ विकेट है। हेड टू हेड में तीन मैच में बयालीस तीन विकेट है, वेन्यू पर सात मैच में इकतीस आठ विकेट है। पीपा क्लेयरी है, लास्ट के छः मैच में पाँच विकेट है, हर मैच में बॉलिंग करवा रही है। हेड टू हेड में ग्यारह मैच में आठ विकेट, वेन्यू पर सत्ताईस मैच में अठारह विकेट है। अलाना किंग है, लास्ट के छः मैच में छः विकेट है। हेड टू हेड में पाँच मैच में अट्ठावन पाँच विकेट है, वेन्यू पर चौदह मैच में एक सौ नौ अट्ठारह विकेट है। अच्छा रिकॉर्ड है इनका इस ग्राउंड पे। टेनियल पिस्चल है, लास्ट के छः मैच में चार विकेट है। हेड टू हेड में रिकॉर्ड बहुत खराब, बारह मैच में पाँच विकेट और वेन्यू पर बारह मैच में आठ विकेट है। क्लोए एंसवर्थ है, इंपॉर्टेंट बॉलर है, लास्ट के छः मैच में छः विकेट, हेड टू हेड में कोई मैच नहीं खेला, वेन्यू पर चार मैच में पाँच विकेट है। तो यहाँ से अभी के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है? Beth Mooney, Sophie Devine, Nat Sciver Brunt, Amy Edgar को बिल्कुल मत छोड़ना, अलाना किंग और क्लोए एंसवर्थ। अगर आपको थोड़ा रिस्क लेना है तो आप टेनियल पिस्टल को भी टीम में रख सकते हो, लेकिन अभी के लिए मैं ट्राई नहीं कर रहा। बाकी बेंच पर बहुत सारे प्लेयर हैं, इनमें से दो प्लेयर स्क्वाड में अनाउंस हुए, लिली मिल्स और स्टेला कैम्पबल। अगर कोई खेलती है तो स्टैट्स मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के ओवर डालती है Danielle Pistol, Chloe Ainsworth, Amy Edgar. Death में कौन आती है? Amy Edgar, Sophie Devine, Chloe Ainsworth और पीपा क्लेरी। सामने जो टीम है मेलबर्न स्टार्स की टीम, इनकी जो सबसे बड़े प्लेयर है मेग लैनिंग, वो भी अब तो बाहर जा चुकी है। लास्ट के छः में से मात्र दो मुकाबले जीती है इनकी टीम। ओपन करेंगी सोफिया डंकली और मिया बाउचर। सोफिया डंकली देखो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है इन्होंने पूरे टूर्नामेंट में, ओपन भी किया है, मिडिल ऑर्डर में भी आई है। चौंतीस एक विकेट, जीरो जीरो दो सात और फिर लास्ट मैच में सैंतीस, लेकिन यहाँ पर भी इनके कैचेस छूटे थे, तो ये चीज़ ध्यान में रखना। हेड टू हेड में एक मैच में मात्र आठ रन है। मिया बाउचर है उन्नीस तेरह सत्ताईस तेईस इकतालीस है, हर मैच में थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन है। हालांकि पर्थ की टीम के खिलाफ रिकॉर्ड बहुत ख़राब है, तीन मैच में मात्र दो रन है, तो ये चीज़ भी ध्यान में रखना। कैप्सी है, ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करती है। लास्ट के छः मैच में एक विकेट है वेन्यू से, और यहाँ पर देखो रन अगर आप देखोगे सत्रह इक्कीस सत्ताईस तेईस दो चौबीस है। हेड टू हेड में तीन मैच में छियालीस तीन विकेट है, वेन्यू पर दो मैच में ग्यारह जीरो विकेट है। वेन्यू पर रिकॉर्ड खास नहीं है। सदरलैंड इनकी सबसे अच्छी ऑलराउंडर प्लेयर मैं मानता हूँ। लास्ट के छः मैच में आठ विकेट है, बल्ले से यहाँ पर बयालीस नो डाउट तीन तीन चौबीस चौबीस सैंतीस है। हेड टू हेड में तेरह मैच में एक सौ अट्ठावन सात विकेट, वेन्यू पर दो मैच में इकतीस दो विकेट है। सोफी रिड है, काफ़ी नीचे बैटिंग कर रही है, पच्चीस जीरो एक दो दस नौ है। हेड टू हेड में तीन मैच में इकसठ, वेन्यू पर दो मैच में बारह। निकोले फाल्तुम बाईस पाँच नो बैटिंग जीरो दो पाँच है। हेड टू हेड में दस मैच में छियालीस, वेन्यू पर चार मैच में बीस, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। किम गर्थ ये अच्छी बॉलर है, स्पेशली बॉलिंग अगर इनकी टीम पहले कर रही है ना फिर तो आप इसको बिल्कुल रखना, क्योंकि ये अपने पूरे चार ओवर डालती हैं। लास्ट के छः मैच में हालांकि विकेट दो हैं, हाँ, अगर हाँ इनकी टीम सेकंड बॉलिंग कर रही है तो आप इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। हेड टू हेड में नौ मैच में अट्ठावन सात विकेट, वेन्यू पर छः मैच में आठ रन सात विकेट है। शशा मोलोनी लास्ट के छः मैच में कोई विकेट नहीं है, ग्रैंड लीग में चाहो तो रख सकते हो, स्मॉल लीग की प्लेयर बिल्कुल भी नहीं है। हेड टू हेड में सोलह मैच में एक सौ इकतीस छः विकेट है, वेन्यू पर आठ मैच में पच्चीस एक विकेट है। ओलिविया हेनरी लास्ट मैच के लिए एक ओवर डाला, विकेट लेस है। इलिंगवर्थ है, हर मैच में दो दो तीन तीन ओवर डाल रही है, लेकिन एक ही विकेट है। सोफी डे इनकी सबसे अच्छी बॉलर है, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट में, क्योंकि डेथ में भी बॉलिंग करवा लेती है स्पिनर होके भी। लास्ट के छः मैच में चौदह विकेट, हेड टू हेड में छः मैच में आठ विकेट, वेन्यू पर दो मैच में जीरो विकेट है। अभी के लिए मैं पिक कर रहा हूँ यहाँ से डंकली को मैं नहीं रख रहा, मैं रख रहा हूँ कैप्सी सदरलैंड, नीचे से मैं रख रहा हूँ किम गर्थ और यहाँ से सोफी डे को। बाकी बेंच पर बहुत सारे प्लेयर है, कोई भी खेले स्टेट्स मिल जाएंगे। स्टार्टिंग ओवर डालेंगे Kim Garth, Sutherland, Illingworth, death में आती है मोलोनी, सोफी डे, सदरलैंड और किम गर्थ। एनालिसिस वाला जो पार्ट टेस्ट मैच का हो चुका है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा आपको चीज़ें समझ में आई होगी। समझ में आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अभी चलते हैं यहाँ पर डेमो टीम की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड में भाइयों आपको डेमो टीम तो मैं दिखा दूंगा, लेकिन उससे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, टेलीग्राम चैनल से जुड़ना। तो वहाँ पर जुड़ने के दो बहुत ही आसान तरीके हैं। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर आप कमेंट सेक्शन में चले जाओ तो वहां पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। उसी के साथ भाइयों वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। देखो लाइक बिल्कुल फ्री होता है, बस उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है आगे भी आपके लिए और अच्छा काम करने के लिए, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अभी देख लेते हैं यहाँ पर डेमो टीम। डेमो टीम में आप देख सकते हो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने बेथ मुनी को रखा है, बैटिंग सेक्शन से मैंने मिया बाउचर को रखा है, ऑलराउंडर सेक्शन से Nat Sciver Brunt, Sophie Devine, Annabel Sutherland, यहाँ से Alice Capsey, Kim Garth, Amy Edgar को रखा है और बॉलिंग सेक्शन से अलाना किंग, सोफी डे और क्लॉय एंसवर्थ को रखा है। कैप्टन मेरी यहाँ पर सदरलैंड है, वाइस कैप्टन मेरी यहाँ पर बेथ मुनी है। आप चाहो तो सोफी डिवाइन को भी बीसी कर सकते हो, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो भी रहेगी टॉस पे डिपेंड करेगी और वो मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट पर टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।